Hello my dear learners, a very good morning to each and every one of you and a very important update is out with you all. Uh, कल रात को ही आप लोगों की जो MPPSC ASSISTANT PROFESSOR का एग्ज़ाम हुआ था, अभी जो रिसेंटली फोर्थ ऑफ अगस्त के अराउंड आपका एग्ज़ाम था, now the answer key is out. Okay, तो आप लोगों की आंसर की आप चेक कर सकते हैं, उससे आप अपना जो पेपर है उससे मिलाकर देख सकते हैं, अपना स्कोर भी जनरेट कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं। तो जो आपका पेपर वन था general studies and paper two that was your subject. Like अगर आप केमिकल साइंसेस से रहे हैं तो केमिस्ट्री रहा होगा, फिजिकल साइंसेस से हैं तो फिजिक्स रहा होगा। तो उसी के अकॉर्डिंग जो आपका सब्जेक्ट है उसकी भी आंसर की रिलीज़ हो चुकी है। तो अगर एक बार हम बात करें हम कैसे अपनी आंसर की को देख सकते हैं यहाँ पर, तो अगर आप जाएंगे M P P S C dot M P dot G O V dot in वाली साइट पर ही, तो यहाँ पर ही आपको मिल जाएगा। अगर आप रिजल्ट डालेंगे तो आपको ये प्रोविजनल आंसर की नज़र आएगी। देखिए आंसर की मेरे सामने ही है। अच्छा, कई सारे स्टूडेंट्स को ये कन्फ्यूजन था, मैम यहाँ पर ये 2011 क्या लिखा है। देखो ये जो एग्ज़ाम है वो लेट हुआ था, तो 19 तारीख को देखिए ये आपकी रिलीज़ की गई है। तो यहाँ पर आप लोग ये चीज़ देख सकते हैं कि 2022 इसीलिए लिखा गया है यहाँ पर क्योंकि ये जो नोटिफिकेशन है 2022 में आया था, बट जो साइकिल है वो 2024 में कंडक्ट हुआ। तो इतना गैप के बाद एग्ज़ाम हुआ, एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन कई साल पहले आ गया था, तो इसीलिए ये यही आपका 2022 वाला साइकिल है जो अब 2024 में जाकर हुआ है, राइट। तो अगर आप यहाँ पर इसको स्क्रॉल करके देखेंगे तो आप आराम से देख सकते हैं <coughs> कि जितने भी आपके सेट हैं, आपका प्रथम जो सेट था मतलब जो फर्स्ट पेपर था दैट वाज जनरल स्टडी, सामान्य ज्ञान जो सभी के लिए एक जैसा है। जो सेकंड पेपर था आपका उसमें आपके सब्जेक्ट्स थे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सभी सब्जेक्ट्स के सेट वाइज आंसर्स गिवन है, तो आप वहां पर चेक कर सकते हैं। भाई देखिए ये प्रोविजनल आंसर की किसके लिए, सब्जेक्ट जनरल स्टडीज के लिए, पेपर वन के लिए। देखो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर गिवन है वन टू, एक बार थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर देती हूँ। देखो इसमें किसी को कोई डाउट हो अगर आंसर की देखने में, तो देखो जो सेट ए में क्वेश्चन नंबर वन है वो सेट बी में क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन था, सेट सी में क्वेश्चन नंबर एट था और सेट डी में वो क्वेश्चन फोर्टी फोर था। तो आपका जो भी सेट है आप उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन देखेंगे। अगर आपका सेट डी है तो फोर्टी फोर का बी, फोर्टी फाइव का सी, फोर्टी सिक्स का बी, ऐसे करके आपको चेक करना है, ठीक है। तो यहाँ से आप आंसर की मिला लें और देख लें आपकी कितना स्कोर जनरेट हो रहा है। एंड, uh, ये देन uh, आप लोग देख सकते हैं पेपर टू बॉटनी के लिए है, सब्जेक्ट यहाँ पर बॉटनी का है, राइट। देन ये आपका कॉमर्स के लिए है ये वाली शीट, ठीक है। And then this is for English. Then अगर हम नीचे चलें तो ये हमारा हिंदी का है एंड ये हिस्ट्री का है, ओके। होम साइंस है इसमें, एक बार चेक कर लेते हैं अपना केमिस्ट्री है या नहीं, मैथमेटिक्स भी है, ठीक है, संस्कृत भी है, इंफॉर्मेशन साइंस भी है इसमें, फिजिकल एजुकेशन भी है, राइट। एक सेकेंड, हाँ जी ठीक है। तो इसमें ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, एक बार हम यहाँ पर टाइप ही कर लेते हैं।
एक सेकेंड ना, ये रहा, देखिए यहाँ पर देखिए ये सबसे ऊपर ही आ रहा है प्रोविजनल आंसर की का, यहाँ से आपको प्रोविजनल आंसर की मिल जाएगी। अब देखो ज्योग्राफी, केमिस्ट्री, कॉमर्स, तो दो तीन कोर्सेज की अलग ऊपर ही हेडिंग आ रही थी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखो अगेन जीएस का है, देन ये केमिस्ट्री की है, ये ज्योग्राफी के लिए है एंड देन ये फिजिक्स के लिए है, राइट। तो यहाँ से देखिए जूलॉजी, तो देखिए आप लोगों को मैंने दोनों लिंक्स बता दिए, एक ये वाला है, ठीक है, ये कहाँ पर मिल जाएंगे आपको, डायरेक्टली यहीं पर, ठीक है, यहीं से आप व्हाट्स न्यू में से जाकर देख सकते हैं, आराम से जाकर डाउनलोड कर लीजिए अपने आंसर की, आंसर्स मैच कर लीजिए। और फिर कोई भी दिक्कत आ रही है आप लोगों को जल्दी से आके कमेंट सेक्शन में बताइए, या जितना स्कोर जनरेट हो रहा है वो भी आप लोग बता सकते हैं, तो उससे एक बेटर कट ऑफ प्रेडिक्ट करने में मदद मिलेगी, ठीक है। और जो रिजल्ट है वो जितना जल्दी सारा डेटा असेंबल हो जाएगा आपका रिजल्ट भी सून देखा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जाएं, स्कोर कार्ड अपना स्कोर मिलाएं एंड देखिए कितना आपका स्कोर बन सकता है, ओके। चलिए, wish you all the luck, thank you so much, have a good day.